यह folder बना दिये, जिसका नाम है 12 और condition checking in depth यह मैंने आज की class का folder बना दिये और इसके अंदर मैंने एक अधर heading लगा दिये, condition checking और script के tag के अंदर इस वक्त सिर्फ एक if लिखा हुआ है सही है, अच्छा तो अब यह if जो हमने last time पढ़ा था, इस if का जो syntax है, syntax यानि इसको लिखने का तरीखा, इसकी grammar है, वो क्या है, वो यह है, कि सबसे पहले होगा if का keyword, जिससे जावा स्कृट को यह पता चल जाएगा, कि आप क्या करना चाहरे है, if की command देना चाहरे है, अपने parenthesis भी कहते हैं, ठीक है, और इसके दर्म्यान में क्या चाहिए इसको एक अदद, boolean चाहिए, इसके दर्म्यान में इसको क्या चाहिए, एक अदद, boolean चाहिए इसको, यानि कि या तो इसको दर्म्यान में true चाहिए, सही है, या फिर चाहिए false, सही है, इस bracket के दर्म्यान मे इसको true-false के इलावा कोई भी बात समझ में नहीं आती है ठीक है? if को हमेशा यहां में क्या चाहिए? true या false चाहिए अच्छा उसके बाद curly bracket एक open होती है और curly bracket होती है close इसके दर्मयान में जो भी code लिखा होगा इसके दर्मयान में जो भी बात लिखी भी होगी I am inside if body सही है? इसको हम बोलते हैं कि यह if की क्या है? body है यह यह if की क्या है? body है अच्छा अब हम इसको जो ना यह तो हमने इसका grammar समझ ली अब इस body के अंदर अभी फिलाल मैंने लिखी है एक line यहां पर मैं एक हजार line भी लिख सकता हूँ इसकी कोई limit नहीं है ठीक है? दो line, पांच line, दस line, पचास line जितनी मेरी जरूरत है वो उतने ही line मैं यह पर लिख सकता हूँ मिसाल के पॉर पर जैसे हमने रियल लाइफ की कल एक्सेंपल दी ती कि यहार अगर temperature 30 से उपर है, मैंने देखा यह, मैंने खड़की से जहागा, कि temperature 30 से उपर है तो मैं AC on कर सकता हूँ, एक line का code होगा यह, turn on AC लेकिन मैं और भी 10 का, मैं हो सकता हूँ, पंखा भी ओन करता हूँ, हो सकता है, मैं सारी खड़किया भी ओन करता हूँ, कि हवा आसपास हो कि कि हो सकता है, मैं कोई ऐसी चीज चल रही हो जिससे कमरा गरम होता हूँ तो multiple काम भी किये जा सकते हैं, किसी एक condition पे तो यहां पे हमें most of the time क्या दरोत पड़ेगी, कि एक line नहीं होगा, कम से कम 4-5 line, 10 line, 50 line का code इसमें होगा नॉर्मली, तो हमने क्या देखा, एक if का keyword, उसके बाद goal bracket है, जिसके अंदर इसको क्या चाहिए होता है, boolean, या तो true या तो false उसके बाद है if-key body, body के अंदर जो भी code लिखा होता है, वो क्या होता है, वो conditional होता है, कभी वो code चलता है, कभी वो नहीं चलता है, ठीक है, body के अंदर जो code लिखा हो hurricane, वो कभी चलता है, कभी नहीं चलता है, और किस भिहाफ पे, अगर यहां पे boolean इसको मिला true, तो ये quote चलेगा अगर यह उसको true नहीं मिला, false मिला तो यह body का code नहीं चलेगा, बलके line number 20 पे code direct jump कर जाएगा, अगर यह condition false होई, तो direct line number 20 पे jump कर जाएगा, इस body का जो code है, इसको skip करेगा, false होने की सूरत में, ठीक है, असान है, मुश्किल तो नहीं है, यहां तक जो मैंने बात पता ह समझ में आया सब लोग को, अच्छा, last class में लेकिन हमने क्या किया था, चलो imagine करो, यहां पे मैंने true दे दिया, हाथ से, जब मैं यह code चलाओंगा, तो क्या यह body चल जाएगी, body चल जाएगी, console पे print भी हो जाएगा, अगली दफ़ा code चलाएगा, अब क्या यह print हो जाएगा, मैं जितनी दफ़ा चलाओंगा, यह true ही रहेगा हमेशा, क्यूंके मैंने hard coded हाथ से true लिख दिया है, ठीक है, तो यह चाहिए तो उसको true, लेकिन हम कभी हाथ से direct true, ऐसे नहीं लिखते हैं, हम क्या करते हैं, हम बोलते हैं, यूजर से input लो, हमें यूजर से input लेना आता है, ठ ठीक है, तो आमने उससे लिए आता है, एक prompt से भी होता है, वो भी बता दोता हूं, हमें सही है, मैंने का let user input equal to prompt, ठीक है, prompt वैसे use नहीं होता, आप लोग अपने assignments में prompt use नहीं कीजिएगा, form से input लीजिएगा, मैं ये prompt इसलिए use कर रहा हूं, ये one liner है, एक line में code हो जाता है, सही है, मैं ज्यादा line हो का code लिखोंगा ना, तो ये चीज़े अफिर complicated हो जाएंगे, समझ में नहीं आएगी, ठीक है, तो prompt में मैं क्या लेता हूं, मैं कहता हूं कि यार, enter a number, ठीक है, यहां पर मैंने user input बोला कि enter a number, अब मैं इस input की उपर condition लगाँगा, कि अगर बंदे न equal है, तो ये काम कर दो, ठीक है, तो मैं हमेशा condition किस पर लगाता हूं, user के input पर लगाता हूं, तो मैंने बोला कि अगर user input equals equals है, 5K, ठीक है, इस में छोटा सा plus लगा देता हूं, ता कि number में convert हो जाईग, मैंने का user input अगर equals equals है, plus के, तो ये काम कर दो, अब असल में हमने क्या इस ब्रैकेट के अंदर मैंने एक एकस्प्रेशन दे दिया एकस्प्रेशन हम एकस्प्लोर कर चुक है मेले क्या होता है कोई बताने चाहिएगा एक जुमले में एकस्प्रेशन क्या होता है मैथ एकस्प्रेशन हमने यह डिटेल में डिसकस किया था याद पढ़ रहा है। इस क्लास में। कि जब एक इंजिनियर दूसरे इंजिनियर को अपनी बात बताता है, तो वो एक्सप्रेशन होती है। वो मैध की जुपान में एक बात बता रहा हृता है। ये बात की है मैने इस क्लास में। तो यह हमने जब प्रेसिदेंस पड़ी दिया ना ओप्रेटर की प्रेसिदेंस ठीक है यह रहा यह जो क्लास नंबर एट इसमें आरी है ना जो एट नंबर फोल्डर आरहा है क्या है इसका नाम ओप्रेटर की प्रेसिदेंस और रिटरन वैल्यू इस पॉइंट पे हमने के बात डिसकस की थी कि एक्स्प्रेशन जो है वो क्या चीज होती है ठीक है अच्छा तो यह असल में एक expression है expression चलो थोड़ा सब दोबारा repeat कर दता हूँ 2 plus 2 अगर लिखा वैं तो यह 2 plus 2 एक expression है जब program चलेगा ना तो यह हट जाएगा इसकी जागा 4 आ जाएगा समझ रहो तो यह जो मैंने comparison operator लगा अच्छा comparison operator अभी तक हमने बढ़े नहीं है अभी हम पढ़ेंगे अभी तक हमने सिर्फ एक comparison operator पढ़ा है अच्छा तो उसको भी हम थोड़ा समझ लेते हैं देखो user input जब code चलेगा तो यह क्या return करेगा जो भी user ने दिया होगा मिसाल कि user ने 4 दिया फोर लिखा user ने तो फोर आदेगा यहां पर यही होगा जब code चलेगा तो user input खुद तो हट जाएगा वह तो variable है उसकी actual value महां पर आ जाएगी फोर इक्वल्स इक्वल्स फाइव यह एक expression है जैसे टू प्लस टू फोर होता है तो 4 triple equals to 5 यह comparison operator है अगर 4 और 5 यह दो साइट बजबा लिए अगर दोनों equal होगी तो यह क्या return करेगा true अगर दोनों equal नहीं होगी तो false return करेगा ठीक है तो comparison जैसे टू प्लस टू करते हैं तो यह कौन सा operator है यह प्लस का operator है यह अर्थामैटिक operator कहते हैं प्लस मैरस मैंटिकलाई डिवाइड चार operator जो इसको अर्थामैटिक operators कहते हैं तो यह अर्थामैटिक operator हमेशा मुझे क्या return करेगा एक number return करेगा 2 प्लस 2 होगा तो 4 करतेगा 5 प्लस 2 होगा तो 7 करतेगा तो यह प्लस का operator हमेशा मुझे क्या return करेगा एक number return करेगा, लेकिन जो comparison operator होता है, सहिए, comparison operator जो होता है, वो हमेशा मुझे क्या return करता है, boolean return करता है, या तो वो देगा true, या तो देगा false, ठीक है, मैंने अगर इसको ये बोला, कि user input, ठीक है, अचा एक तो plus plus था, एक होता है less than, ये भी एक operator, ये 5 operator है, हम इसको अलग से पढ़ेंगे, अभी थोटा सा overview दे रहा हूँ, तो ये operator मैंने जो लगाया है, कि user input less है 5 से, user input क्या है, less than है 5 से, तो user input में मिसाल के दोर में बंदे ने दिया true, तो क्या ये बाद true है, हा true है, तो ये मुझे क्या return करेगा, true, तो यहाँ पे true आजाए, सही है, तो ऐसा करने से क्या होगा, कि कभी ये expression evaluate होगा true पे, कभी ये expression evaluate होगा false पे, जब ये true पे evaluate होगा, तो ये चल जाएगा, जब ये true पे नहीं होगा, false पे होगा, तो ये दी चलेगा, इसको चला के देख लेते हैं, ठीक है, तो इस code के चलने पे, ये program मुझसे एक अदत input मांगेगा, अगर म अगर मैंने 5 के लावा कुछ भी लिखा, तो ये false हो जाएगा, और console screen पे नहीं आएगा, चला के देख लिए जाए, copy path, यहाँ पे paste, देखो मुझसे एक number मांग रहा है, मैंने लिखा 5 और ok किया, अचा console मैंने open नहीं किया था, console open करके ने दुबारा से चलाता है, ये मैंने console को clear भी कर दिया और refresh किया ताकि ये दुबारा चले, मैंने exactly लिखा 5 और ok किया, तो देखो ये console आ गया, इसका मतलब पर वो if क्या हो गया, true हो गया, अब मैं इसको दुबारा किलियर करता हूँ, दुबारा program run करता हूँ, मैंने इस बार लिखा 7, ok किया, तो और नहीं console पे print आया, इसका मतलब पर 7 लिखने पर क्या होता है, ये false return कर देता है, और अगर मैंने imagine करो कि हाथ से या पर true लिख दिया, तो ये हमेशा true होता रहेगा, चाहे मैं कुछ भी करूँ, ये हमेशा true रहेगा, ठीक है, अगर हाथ से false लिख दूँ तो हमेशा false रहेगा, तो इस व इस वाले portion में हमेशा हम expression लिखने की बोशिश करते हैं, हाथ कोड़े true ये false आम तोर पर नहीं लिखते हैं, ठीक हाथ कोड़ेट लिखने के तो होपर change ही नहीं होगा, बहर दफ़ा ही true रहेगा, अच्छा, इतनी बात में किसी का कोई सवाल, जो मैंने इतनी बात बताई हो, इफ में कोई ऐसी चीज जो अभी तक समझ में ना आई हो, प्रॉंट तो छोड़ दो, इन्पुट लिया मैंना, सभी है, प्रॉंट क्या है, जिए प्रॉंट जहां पर इतना लिखव है, जब ये कोड रन होगा तो इस प्रॉंट की जगा में क्या आजाएगा, वो आएगा, तो इस इन्पूट अटुट, वहां ने सीखा ये लिए उर्यागा, वे जिए लिए प्रॉंट वाला तरीका मार्कट में यूज नहीं होता, मैं यहां पर प्रॉंट इसली इस्तामाल करो हो, के वन लाइन रहे, फ़ॉंट बनाने के लिए वो ज़े कम से कम छे तो इसलिए मैंने यह वाला तरीका किया यहां पर बन लाइनर की वज़े से, वरना मैं भी अपने प्रोफेशनल कोड में प्रॉंट को यूज नहीं करता हूं, प्रॉंट ब्लॉकिंग कोड है, इसलिए लोग इसको पसंद नहीं करते हैं, मिसाल के दोर पे जब मैं आऊंगा मैं पर रिफ्रेश करोंगा, अब यह प्रॉंट खड़ा होगी, अब कुछ भी नहीं चलेगा, जब तक मैं कोई भी विटन नहीं काम नहीं करेगा, जब तक मैं इसमें कुछ जीज इंटर नहीं करता हूं, कुछ एंटर किया मैं ओकी किया, अब चलेगी, देखो यह है, यह इतने को, मैं दो रोक देता हूं, अब यहाँ पर मैं एक फॉर लिखता हूं, अच्छा, इस इफ के अंदर भी मैं क्या कहता हूं, मैंने इसके अंदर भी एक console लगा दिया कि अगर ये if true होगा तो क्या होगा ये console आ जाएगा अच्छा यहाँ पे मैंने आगे लिख दिया car if की bracket में बजाए मैंने कोई expression लिखने के क्या लिख दिया car अब इसको तो चाहिए होता है boolean true या false अगर true false होता है तो मैं ये समझता कि अच्छा अगर true है तो हरदफ़ा ही true होगा false है तो हरदफ़ा ही false होगा अगर expression होता को मैं ये समझता कि है expression evaluate होगा true या false लेकिन अभी मैंने लिख दिया string car अब कौन मुझे बताएगा कि इसका result क्या होना शाहिए किया इसमें एर्र आ जाना चाहिए यह ब्रेंस्ट्रॉमिंंग का सवाल है सही तो मैं बताऊं। सब्सक्राइब को क्या है जब रॉर्द का क्रेण। आप आते हैं क्यों यह यह परॉल्ण का TV is एर्रो भागना चाहिए या यह इस ru समझ ह構ते था या यह त कितने लोग ऐसे हैं जिनको जावास्ट्रप पहले से पढ़ी विया है जी आप लोग बता है अपना कीमती रहे आप अवाज नहीं आरी तुमारी टाइबर आजए अगा और क्या चीज़ आप बता है कॉंसोल पे देखो अंडिफाइन प्रेंट होने के लिए ना कंसोल पे अंडिफाइन प्रेंट होने के लिए मुझे कॉंसोल चलना दरूरी है कोड़ चलेगा है कितने लोग कह रहे हैं के चलेगा अच्छा आप भी कह रहे हैं चलेगा जड़ा ऐसे अपना ओपीनियन दे में क कि यह चल जाता है तब और कुछ ओपीनियन दे रहाँ चाहए रहा है कुछ जाए गढ़ा है इसको चाहिए उता है बूलियन अगर में पर डॉक्यमेट्स प्रड़ा के देखो इसको मैंने का इफ और मैंने का अगर मैं डॉक्यूमेंट दिखूं तो यह मुझसे क्या बोलता है यह मुझसे बोलता है कि भाई इफ के आगे ना मुझे कंडिशन चाहिए कोई ठीक है और कंडिशन क्या होती है कोई यह भी कह रहा है कि बूलियन चाहिए तो अब मैंने उसको दे दिया स्ट्रिंग और इस कोड को अभी तक बहुत सारे लोगों ने चला के देख लिया होगा यह कोड चलेगा इफ को ट्रू कंसेडर करें गई ठीक है चला के हम यहाँ पे भी एक दफा देख लिए था है सही है देखो I am inside if body इसको मैं refresh करता हूँ इफ को क्या कर रहा है यह त्रू कंसेडर कर रहा है यह कार लिखने से उसको ट्रू कंसेडर क्यों कर रहा है बाई यह तो बूलियन लिखता मैं ट्रू लिखता तो ट्रू करना चाहिए था तो इसका जवाब यह है अच्छा चलो ए अभी भी ट्रू है वजा माइनस 23 लिखा मैंने अभी भी ट्रू है सही है अच्छा अगर मैं इसमें 0 लिख दूँ अब फॉल्स हो जाएगा अब फॉल्स हो गिया है सही है यह मैं इसमें इस्ट्रिंग मैं आइसे लिख दूँ फॉल्सⁿ इस्ट्रिंग के अंदर फॉल्सस लिखा वह जो भी लिख वह उन इस त्रेंग हो बॉल्स हो बॉल्स ही था और मैं यह सताट हर और मैं यह ँःकल करता है तो यह इसको फॉल्स ले रहा है तो हमने यह देखा कि यह boolean के इलावा भी मैं कुछ भी इसको देता हूँ न तो यह उसको क्या करता है convert कर लेता है कुछ values को true पे और कुछ values को false पे यह कर रहा है असल में behavior जो हमने इसको observe किया है experiment के जरीए वो हमने यह किया है कि boolean एक तो देता हूँ तो उसको तो सही समझ आ जाता है कि true और false लेकिन boolean के इलावा अगर मैं number देता हूँ या मैं string देता हूँ तो जैसे car लिखा था मैं उसको true कर दिया कि कौन कौन से number होंगे जिनको यह true पे करेगा कौन से पर false पे करेगा तो इसका असान सा जवाब है javascript के अंदर साथ ऐसी values हैं जो false values हैं जो false values होती है तो if का जो bracket है यह क्या करता है यह उसको देखता है कि अगर तो पहले मुझे सीधा-सीधा true या सीधा-सीधा false मिल जाए अगर वो नहीं मिलता है तो फिर यह देखता है कि आया कि यह value false value है अगर false होती है तो false लेता है बाकी सब को true करता है कौन सी है वो false values आके जल्दी से google पे लिखते हैं false values javascript एंटर ठीक है यह देखो आ गया मौजला का document यह वो values है जिनको यह false लेगा ठीक है एक तो false itself खुद भी यह false है 0, minus 0, 0 किसी भी form में हो false है, empty string किसी भी form में हो false है, null, undefined, an, an, यह सारी चीज़े क्या है यह false है इनके इलावा मैं कुछ भी लिखोंगा ना यह safe के अंदर, उसको यह true लेगा empty string में यह false हो रहा था, 0 में भी false हो रहा था, अगर मैं minus का कोई 500 भी लिख दूँ, यह true है positive 300 लिख दू, true, string के अंदर, सिर्फ empty string के लावा कुछ भी लिख दूँ ना मैं, सब true है तो हमने क्या सीखा, कि if की जो body है, oh sorry, if के अंदर जो bracket है, उसके अंदर हमें क्या देना पड़ता है, हमें पहला तो हम देते हैं condition, condition evaluate होता है true यह false में, लेकिन अगर वो condition जाहिरक expression है, मैं 2 plus 2 अगर लिख दूँ, ठीक है, 2 plus 4 लिख दिया है मैंने, तो अब यह किस पर evaluate होगा, ज़रूरी नहीं है कि हर expression, boolean पर evaluate हो, ज़रूरी नहीं है, तो अभी इस सूरत में क्या है, यह true है, क्योंकि यह return करेगा 6, और 6 क्या है, false value में चूँके नहीं है 6, तो इसका मतलब है truth ही है, तो truth value मिलेगी if true है, सही है, मुश्किल तो नहीं था, यहाँ पर मैं दुबारा से car लिख देता हूँ, और car के साथ सथ क्या कर देता हूँ, list of false values और comma डालके, यह मैं link किसका लगा देता हूँ, इस document का, ठीक है, कि कौन कौन सी value false है, उस document में एक list बनी लिए, वो मैंने यहाँ पर attach कर दी है, अच्छा, यह समझ में आगिया सब अब एक चीज का और जवाब दो, अगर इस if में मैं कुछ भी ना लिख हूँ, अगर इस if की bracket में मैं कुछ भी ना लिख हूँ, तो इसको यह true लेगा या false लेगा, या यह error देदेगा, आते हैं, देखते हैं चला के क्या होता है, ठीक है, error देदिया सब, if की bracket की अंदर expression लिखना required है, अगर आप कोई expression नहीं लिखेंगे, तो error देदेगे, ठीक है, यानि के वो expression इसके syntax का part है, यानि syntax grammar वो कहते है, मिसाल के तौरपे आप अगर कहने के मुझे पानी दो, तो इसकी grammar सही होनी चाहिए, सही है, या सिर्फ give और water लिखा आपने तो यह error है, ठीक है, तो grammar में से चीज मिस कर दिया, ठीक है, तो हमने के लिखा, expression is part of syntax, ठीक है, and it is required, ठीक है, if से मतालिब कोई और सवाल किसी के जहन में अगर हो, अब if में इतना ही था, if में इससे आगे कुछ नहीं है, अब else देखेंगे हैं, कि else के साथ जब यह चलता है, तो else का क्या भी है रहे है, if के अंदर इससे जादा कुछ भी नहीं है, अगर यह चीज समझ में आ गई है, तो दुनिया की जितनी भी प्रोग्राइमिंग लाइंग्वेजन उसमें इसी तरह काम करता है, अच्छा, यह प्रूथी फॉल्सी सिर्फ जावास्क्रिप में है, बापकी चीज़ा सारी हर ल अब हम देखते हैं कि else में क्या scene है, यह तो if हो गया हमारा, if के मसले हमने सारे इनम टालिये, अब if जब लगता है else के साथ, सही है, एक user input मैंने imaginary बना लिया है, कि यहाँ पर user ने 5 input दिया है, ठीक है, अब हमें लिया नहीं user's input, मैंने का user input equals equals 5, अगर है तो क्या कर दो, console.log पे चला दो, if is true, ठीक है, अच्छा, अब मैं multiple if लिखूंगा न, मैंने का if 3 हो गर तो यह चला दो, 1 हो अगर तो यह चला दो, ठीक है, मैंने 3 if लगा दिया है, अब मेरा जो computer है, जब यह program चलेगा, तो इसको भी check करेगा, इसको भी check करेगा, इसको भी check करेगा, no matter what, अगर पहला वाला true भी हो जाता है, तो दूसरे को फिर भी check करेगा, तीसरे को फिर भी check करेगा, यह individual, अलग-अलग if statements है, ठीक है, अच्छा, हर if के साथ else हो सकता है, हर if के साथ else भी हो सकता है, ठीक है, मैंने पहले का भाई, if is false. पहला if था, उसका else है. दूसरा if है, उसका भी else है. और ये तीसरा if है, इसका भी else है. ठीक है? हर if के साथ optionally, optionally else लगाना, ज़रूरी नहीं है. हम हर if के साथ else लगा सकते हैं. मिसाल के तौर पर यूजर ने अगर 5 दिया input, मुझे मिसाल के तौर पर मैं menu, menu select करवाना चाहरा हूँ. एक से लेके 9 तक menu है. ठीक है? तो मैंने का भी अगर 1 है, अगर 2 है, अगर 3 है, ठीक है, या 4 है या 5 है, 5-6 menu है मेरे बास. मैंने का भी यहां पर मैंने 2 कर दिया, कि user ने 2 select किया menu, तो मैं 2 की सूरत में क्या करवाना चाहरा हूँ, यह करवाना चाहरा हूँ. ठीक है? तो अगर मैं else भी लगाता जाओंगा हर if के साथ, अब इसमें में प्रॉपर दरा message में लिख जाता हूँ. यू selected menu 1, ठीक है? फिर मैं बोलूँगा you selected menu number 2, menu number 2, सही है, तो मुझे इन में से कोई एक दिखा रहा है, कि कौन सा menu बंदे ने select किया है, तो इस case में मुझे अलग-अलग if लगाना बड़ा मसला है, तो अब मैं इस case में क्या करूँगा, इसमें मैं अलग-अलग if नहीं इसमें में क्या लिखूँगा, chain statement, else if लिखूँगा, इसको मैं if को सारे if को जोड़ दूँगा, सही है, जो हमने last class में किया भी था, else if किया था, अचा अलग-अलग if की जरूद कपड़े के वो भी देखते हैं, अलग-अलग उसकी भी जरूद पड़ती है, कुछ cases में, तो else if, else if, else if, else if, this is called chain statement, this is called what? chain statement, अगर कोई एक भी true हो गया ना, आगे वालों को चेक नहीं करेगा, भी निया, बस खतम आपे गाने, सारो, आपने वो बनाई की website, जो आप दिखा रहे थे मेरे को chatbot की आपने, इसके लिखा रहे थे मेरे को chatbot की आपने, इसके लिखा रहे थ तो अगर मैं बोलूँगा ना, कि give me breakfast, तो exactly मुझे spelling पर वो ही लिखनी पड़ गी, ठीक है, अलागे मेरे chatbot में ऐसा नहीं है, आप किसी दूसरे अंदास से भी कहेंगे न, breakfast, वो समझता है उसको, ठीक है, तो आप जिस तरह से भी मांगेंगे पानी या जिस तरह से भी आप पर सकते हैं, कि अगर कोई भी वर्ड उससे रेसे होगा, तो आ सकता है, ठीक है, one से लेके five तक का menu मैंने बताया, और इन सब को जब ये check कर लेगा, इन सब को check करने के बाद क्या करेगा ये, अगर कोई भी true नहीं होता है, तो फिर आखर में ये else को चलाएगा, सभी है, one से लेके five तक menu था, अगर कोई भी true नहीं होता, तो आखर में ये else चलेगा, चार if है, पाँच if है बलके, और एक else है उसका, ये हम किस में कर रहे हैं भी, chain statement में, तो इस तरह की जो हमारी strategy होती है, इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं, chain statement, सभी है, ये chain statement की example हो गई, understood, chain statement की जुरत हमें कहां में बढ़ी थी, last class में जो हमने किया था नहीं कि बंदा एक select करेगा, चार option में से, जी दोस्ते, जितनी लंबी करते हैं, कोई limit नहीं है, जितनी condition आप लगाना चाहें, इसमें लगा सकते हैं, कोई इसमें limit नहीं है, ठीक अभी 5 लगा है, आप 10,000 भी लगा दें तो इसको फर्म नी पड़ेगा, अच्छा, इसको अब मैं chain statement को रोक देता हूँ, अच्छा, अब एक चीज है, आम तौर पे, मिसाल के तौर पे आपने किसी user से input लिया, और email मिसाल के तौर पे आप लेना चाहरे है, ठीक है, आपने email input लिया, अब इसमें अगर validation वगरा लगानी पड़ती है, इमेल तीन character से छोटा तो ही नहीं सकता न email, तीन character से छोटा तो email नहीं हो सकता, तो आपने इस तरह की validation अगर लगानी है, तो आप क्या करेंगे फिर, अच्छा, किसी भी string variable पे dot length करता हूँ न मैं, तो क्या मिल जा चौदा इसकी length है total, तो मैं इसको बोलूँगा कि user input dot length, user input dot length की जगा मुझे actual 14 मिलेगा, जब ये code run होगा, तो मुझे 14 मिलेगा, ठीक है, user जितना input देगा, वो number मिल जाएगा, मैंने काया कि अगर less है, किस से, 3 से, अगर user नहीं जो input दिया है, उसकी length अगर कम है 3 से, तो क् अगर दो, console पे print करवा दो कि भाई, email is to short, ठीक है, else इसमें लगाने की मुझे जरूद नहीं है, else में कुछ करवाना थोड़ी है, अगर तो if है, तो यहाँ पे मैं क्या कर दूँगा, यहाँ पे मैं इसको return करवा, अभी return आपने पढ़ा नहीं है, वो बात में बढ़ेंगे मतलब port को मैं ही रुखवा दूँगा, मैं मुझे आगे नहीं जाना है, यहीं रुख जाओ, email बहुत short है, अचा फिर मुझे एक चीज़ और भी चेक करनी है, कि भाई, ज्यादा 200 character से ज्यादा तो नहीं कर दिया गई, email कितने character की होती है, 20 character, 25 character, ठीक है, लेकिन मैं limit लगा dot length होगा, अगर बड़ा authorities है, तो क्या करोगा, आप बोले too long, अब यह तो मैंने दो चीज़े चेक की है, अब इसमें मैं chain statement नहीं कर सकता, क्योंकि मुझे ऐसा नहीं करना कि अगर एक true होगी है, तो बाफियों को check नहीं कराना, मुझे सब को check कराना है, एक एक करके सारे checks इस पर यह सारे check लगेगे, ठीक है, जब आप image upload करते हैं, तो जाहरे हम आप limit होती है, पांच MB से ज्यादा की image नहीं हो सकती, फिर सिर्फ JPG format में होती है, PNG नहीं हो सकती, हो सकता है का ही limit हो, आप PDF अप्लोड करना हो कहा नहीं है, PDF तो नहीं है, JPG चाहिए मुझे, ठीक है, फ जिसमें chain statement नहीं लगाते हैं, और भी बहुत सारी situations ऐसी आएंगे आपके बाद जिसमें chain statement नहीं लगाएंगे आप, आप अलग-अलग if लगाएंगे इसको, ठीक है, तो यह हमने दो use cases देख लिए, if के, अच्छा, एक और इसमें condition लगा देते हैं, ठीक है, एक और condition किया है अगर email लिया ना मैंने, तो email के दर्म्यान में add the rate होना जरूरी है, जिन लोगों को java script पहले से आती है, कैसे पता लगेगा यह, मैं क्या लिख हूँ user input पर, user input dot, मुझे string के बीच में यह चेक करना है, कि अगर इसमें add the rate है या नहीं है, तो क्या condition लगा उसके लिए मैं, dot sub string, ठीक है, returns the sub string, specifies the location within ना, सही है, dot sub string में क्या करूँगा, add the rate, ठीक है, यह methods है, string के यह पढ़े नहीं है, ठीक है, यह लेकिन मैं list बता दूँगा, पढ़ाओंगा, तो खर नहीं है, इसकी आपको list बता दूँगा, वा जाके आप देख लेंगे, कि string पर कौन कौन से method हो सकते है, ठीक है, क्योंके आप जावा स्क्रिप जल्दी जल्दी खतम कर दूँगे, अच्छा, तो यह जो method है ना, यह वाला, exactly यह method जो है, यह क्या करता है, sub string, user input, एक text होना चाहिए, जरूरी, उसी पर ही लगेगा, यह number पर नहीं लगा सकते है, और sub string में add the rate दिये ना, मैंने, तो अगर इसमें कहीं add the rate मौझूद होगा, इस text के अंदर, तो मुझे उसका number बता देगा, कि कहां पर है, मिसाल के दौर में 0, 1, 2, 3, 4, 4 index पे मौझूद है, तो वो मुझे 4 बता देगा, मुझे क्या देगा यह, 4 देगा, अगर माँ पे add the rate exist करता ही नहीं होगा, तो minus 1 देगा मुझे, तो मैं क्या बोलूँगा, कि अगर यह minus 1 दे दे, मैंने का equals equals minus 1 अगर ही हो जाए, तो क्या कर दो, console पे लिखो, कि add the rate is required in email, सही है, add the rate नहीं है, या invalid format या कोई भी ऐसा message आप generic से दे सकते हैं, जिसको user समझ ले कि अच्छा यार यह मसला है, तो जब इस तरह से हम condition check करते हैं, एक के बाद एक, एक के बाद एक, तो इसमें हम chain statement इस्तेमाल नहीं करते हैं, इसमें हम क्या इस्तेमाल करते हैं, अलेहदा-अलेहदा if इस्तेमाल करते हैं, और हर if के true होने पर, जैसा इस if के true होने पर मैं एक decision लेता हूँ, इस if के true होने पर एक decision, by default assumption होता है, एक अगर user ने सही बात लिखी है, तो सारे false होंगे, जब ही तो आगे बढ़ेगा न, नीचे exactly अपनी जगह तक पहुँचेगा, जहाँ पर मैं उस email को database में most probably भेज रहोंगा, ठीक है, उस जगह तक पहुचेगा, तो यह हमने if को थोड़ा सा अज explore किया, ठीक है, और, जी, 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 अगर उसको add the rate उसमें नहीं मिलेगा, तो क्या दे देगा यह, मैनस बन दे देगा, ठीक है, तो अगर sub string equals to minus one है, तो इसका मतलब add the rate नहीं है उसके अंदर, ठीक है, तो minus one अगर है, तो उस सूरत में action लेंगे, अगर minus one के अलावा कुछ भी है, तो हम उस सूरत में action नहीं लेंगे, फिल हाल के लिए, वैसे तो by the way, अगर zero भी दे तो वो भी error है, अब जल्लक एमेल add the rate से शुरू तो नहीं हो सकता ना, पहला character तो add the rate नहीं हो सकता, कम से कम दूसरा character होगा, तो वो भी check लगा सकते है, जो हमें required होता है कि अच्छा है यार यूजर गलत ना देदे, by the way, हमें, ये तो मैं ऐसा example बता रहा हूँ, जब आप form बनाते है HTML का, तो उसमें आप type लिख देंगे न, email, तो वो email जब तक सही लिखेंगे निए, आप entry नहीं करने देगा आपको, वो submit का बेटा नहीं काम नहीं करेगा, तो ये तो बना वाय, मतलब ये मैं example के दौर पे बता रहा हूँ, if को कहां कहां इस्तमाल कर सकते हैं, आप वो example दे रहा हूँ, अच्छा, अब एक, छोटा सा assignment भी देते हैं साथ साथ, if का, if का छोटा सा assignment देते हैं, चलो अभी नहीं देता हूँ, आज इवेन और्वला बना लो, सही है, इंशाल्ला फिर मिलते हैं एंगली क्लास में,